चलिए, तो नीतीश कुमार ने खेला कर दिया है और अभी से कुछ देर के बाद नीतीश कुमार राजभवन जाकर राज्यपाल से मुलाकात करेंगे और उसके बाद कहा जा रहा है कि बीजेपी के सारे मंत्रियों को बर्खास्त करने के बाद तेजस्वी यादव की ताजपोशी होनी अब तय हो गई है और तेजस्वी यादव बिहार के डिप्टी सीएम फिर से बन जाएंगे। कांग्रेस वालों और हम वालों ने मीटिंग की और मीटिंग के बाद अपना समर्थन पत्र महागठबंधन के फेवर में दे दिया है और यह कहा जा रहा है कि महागठबंधन के कोई नेता है तो वो है नीतीश कुमार। और नीतीश कुमार ने राज्यपाल फागू सिंह चौहान से साढ़े बारह बजे से एक बजे के बीच में मिलने का समय मांगा है और इसके बाद यह भी कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार दो तीन जदयू के नेताओं के साथ राजभवन जाकर मुलाकात करेंगे और उसके बाद भाजपा समर्थित सरकार अब बदलकर महागठबंधन समर्थित सरकार बन जाएगी, जिसके मुखिया तो नीतीश कुमार रहेंगे, लेकिन एक आदमी जिसको सबसे ज्यादा फायदा हुआ है उसका नाम है तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव को लेकर लगातार यह कहा जा रहा था कि अब वो चीफ मिनिस्टर मटेरियल हो गए हैं। शुरुआत में कल परसों ये खबर खबरें चल रही थी कि तेजस्वी यादव इस बात पर डील नहीं करेंगे कि वो डिप्टी सीएम बनेंगे क्योंकि उनको सीएम बनना है। उसके बाद ये खबर आई कि तेजस्वी यादव कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे और अभी सबसे बड़ी खबर ये आई है कि नीतीश कुमार जा रहे हैं राजभवन फागू चौहान से मिलने के लिए और फागू चौहान से मिलकर नीतीश कुमार भाजपा के सारे मंत्रियों को, भाजपा के दो उप मुख्यमंत्री को बर्खास्त करेंगे और उसके बाद नए सिरे से सरकार का गठन होगा जिसमें नीतीश कुमार महागठबंधन के लोगों को मंत्री बनाएंगे और तेजस्वी यादव बनेंगे डिप्टी चीफ मिनिस्टर। कल हमने आपको बताया था कि कैसे तेजस्वी यादव ने इस बात पर डील की है कि गृह विभाग तेजस्वी यादव को मिलेगा, डिप्टी चीफ मिनिस्टर का पद तेजस्वी यादव को मिलेगा और जो विधानसभा के स्पीकर होते हैं वो आरजेडी का कोई नेता बनेगा। और उसके बाद अब नीतीश कुमार ने अपने विधायकों के साथ मीटिंग करके शायद ये फैसला ले लिया है कि अब उनको सरकार बदलना है और अगर ये फैसला नहीं लेना होता तो वो राज्यपाल से मिलने का समय नहीं मांगते। राज्यपाल से मिलने का समय साढ़े बारह से एक के बीच में लिया गया है। वो कभी भी राज्यपाल के पास पहुंच सकते हैं और वहां जाकर ये कह सकते हैं कि बीजेपी के जितने भी मंत्री हैं उनको बर्खास्त किया जाए और उसके बाद हम महागठबंधन के समर्थन से सरकार बनाने वाले हैं। राज्यपाल जी जैसे इसको अप्रूव करेंगे तेजस्वी यादव की ताजपोशी की तैयारी शुरू हो जाएगी और तेजस्वी यादव बिहार के नए नवेले डिप्टी सीएम बन जाएंगे। सुबह से ही लगातार मीटिंग चल रही थी जदयू वालों की, आरजेडी वालों की, हम वालों की, कांग्रेस वालों की। कांग्रेस ने तो कल ही इस बात का ऐलान कर दिया था कि अगर नीतीश कुमार भाजपा का साथ छोड़ने के लिए तैयार हैं तो हम लोग उनको बिना किसी शर्त के समर्थन देंगे। और उसके बाद आज आरजेडी के विधायकों की और सांसदों की मीटिंग होती है, उसके बाद जदयू के विधायकों की भी मीटिंग होती है और उसके बाद यह फैसला ले लिया जाता है कि अब महागठबंधन के समर्थन से जदयू सरकार बनाएगी और जिस भाजपा के समर्थन से सरकार चल रही थी अब वो सरकार गिर जाएगी। भाजपा के जितने भी मंत्री हैं, दो जो दो उप मुख्यमंत्री हैं, वो सारे लोग इस्तीफा देंगे। और नीतीश कुमार ने इसी बाबत राजभवन जाने का फैसला लिया है। उन्होंने फागू चौहान जो राज्यपाल हैं उनसे मिलने का समय लिया है साढ़े बारह बजे से लेकर एक बजे के बीच में और उसके बाद नीतीश कुमार वहां जाकर इस बात को रख सकते हैं कि अब उनको भाजपा के समर्थन से सरकार नहीं चलाना है, इसीलिए उनको भाजपा के सारे मंत्रियों को बर्खास्त करना है। उसके बाद वो उन सारे विधायकों के समर्थन का लिस्ट भी दे सकते हैं जो कांग्रेस ने राजद ने और महागठबंधन के जितने भी दल हैं उन्होंने उनको सौंपे हैं और उसके बाद नए सिरे से सरकार का गठन होगा, नए सिरे से मंत्री बनाए जाएंगे। और नीतीश कुमार ने जो दाव खेला है उस दाव से भाजपा सीधे सीधे चित्त हो गई है। और अब नीतीश कुमार जो लगातार इस बात को लेकर परेशान थे कि आरसीपी सिंह को उनके पार्टी को तोड़ने के लिए भाजपा इस्तेमाल कर रही है, और इसीलिए कहा जा रहा है कि अब नीतीश कुमार ने यह फैसला ले लिया है और अब राजभवन जाकर फागू चौहान से मिलकर वो सरकार को बदलने की सिफारिश करेंगे, भाजपा के मंत्रियों को, उप मुख्यमंत्री को बर्खास्त करवाएंगे और महागठबंधन के नेताओं को सरकार में शामिल करवाकर तेजस्वी यादव के समर्थन से सरकार बनाई जाएगी और तेजस्वी यादव खुद डिप्टी सीएम के पद पर बैठेंगे और शायद गृह विभाग भी उनके पास होगा। बहरहाल हम आपको अपडेट देते रहेंगे। बाकी नीतीश कुमार जैसे पहुंचेंगे वहां क्या क्या होता है, कौन डिप्टी सीएम बनता है, बिहार सरकार, बिहार विधानसभा का कौन स्पीकर बनता है, सब कुछ आपको हम पल पल का अपडेट देते, देते रहेंगे। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। बहुत बहुत धन्यवाद।